Hello everyone, welcome you all at Lokesh sir unlimited study zone. Start कर रहे हैं पार्ट वन KVS पेपर का। ओके, तो पार्ट वन का KVS पेपर का इसके पहले हमने क्या कर लिया था, इंग्लिश कर लिया था। अब इसके बाद मैं आपको करा रहा हूँ जनरल हिंदी और देखते हैं किस तरीके का जनरल हिंदी का पेपर आया था 2018 में। तो ये आपके सामने 2018 का जनरल हिंदी का पेपर है। देखेंगे, साइकोलॉजी पकड़ने चाहेंगे कि इस बार का पेपर किस टाइप का आएगा जनरल हिंदी का, क्या वाकई में जनरल हिंदी सामान्य हिंदी है कि जनरल हिंदी नहीं है। आइए देखते हैं। तो पहला क्वेश्चन है, जब अर्थ ग्रहण अभिधा से ना हो किंतु उससे संबद्ध हो, मतलब अभिधा, भाई मुझे लिटरली अभिधा की मीनिंग अभी राइट नाउ तो मालूम नहीं है कि जब अर्थ ग्रहण अभिधा से ना हो किंतु उससे संबद्ध हो तो अर्थ ग्रहण कराने वाली शब्द शक्ति को क्या कहेंगे। तो मुझे कहीं से क्वेश्चन जनरल हिंदी का तो नहीं लग रहा है। ओके, ये स्पेशल हिंदी का क्वेश्चन है, परंतु इसका आंसर मैंने रीड कर लिया, इसका आंसर है व्यंजना। ओके, तो इसको आप लोग रट लीजिए, मैं यही कहूँगा कि क्योंकि अब कंसेप्ट का तो टाइम नहीं है और हिंदी वाले तो खैर जानते होंगे, मगर अदर सब्जेक्ट वाले भला इतना डीप क्यों जाएंगे। ओके, तो जब अर्थ ग्रहण अभिधा से ना हो किंतु उससे संबद्ध हो तो अर्थ ग्रहण कराने वाली शक्ति को क्या कहेंगे, अर्थ ग्रहण कराने वाली शक्ति को व्यंजना कहते हैं, ठीक है ना। चलिए अगला क्वेश्चन है, अर्थ व्यक्त करने की सबसे छोटी इकाई। हाँ, ये क्वेश्चन अच्छा है। अर्थ व्यक्त करने की सबसे छोटी इकाई जो होती है वो क्या होती है, ध्वनि। अर्थ व्यक्त करने की सबसे छोटी इकाई जो होती है ध्वनि हो करते हुआ करती है। चलिए अगला कुछ क्वेश्चन आया है, स्नेह का शाब्दिक अर्थ नहीं है। तो ये क्वेश्चन जो था रॉन्ग क्वेश्चन था, इसको छोड़ दीजिए, ये गलत हो गया था क्वेश्चन। स्नेह का शाब्दिक अर्थ नहीं है, ये क्वेश्चन गलत हो गया था। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए। <clears throat> अगला क्वेश्चन भी मुझे क्लियर तो नहीं हुआ है, बट इसका आंसर मैं आपको बता देता हूँ। टॉस युवा भारतीय टीम ने जीता और बल्लेबाजी प्रारंभ करी। टॉस युवा भारतीय टीम ने जीता और बल्लेबाजी प्रारंभ करी। उप-, उपयुक्त वाक्य के उद्देश्य को किस विकल्प में सही प्रदर्शित किया गया है? ये जो है इस वाक्य का उद्देश्य क्या था? ओके, इस वाक्य का उद्देश्य क्या था? तो टॉस युवा भारतीय टीम ने जीता, ठीक है ना, युवा भारतीय टीम ने जीता और बल्लेबाजी प्रारंभ की। उपयुक्त वाक्य के उद्देश्य को बताना है। ओके, तो इसका आंसर दिया गया है, आंसर शीट जो KVS की आई है उसका नाम है युवा भारतीय टीम। इसे ओके, युवा भारतीय टीम, <clears throat> ठीक है ना। तो ये अगला क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। देखिए क-, अगला क्वेश्चन बहुत इजी दिया है। क्वेश्चन कह रहा है 15 वाला कि हो क्या, किस किसी बात पर तो दृढ़ रहो, रिक्त स्थान के लिए उपयुक्त मुहावरा। तो भाई करेक्ट आंसर इसका क्या होगा, बेपेंदी का लोटा, क्योंकि बेपेंदी का लोटा होता है जो किसी बात पर दृढ़ नहीं, दृढ़ नहीं रहता है। तो कहते हैं कि भाई बेपेंदी के लोटे हो क्या, किसी बात पर तो दृढ़ रहो। तो इसका करेक्ट आंसर क्या होगा, ऑप्शन नंबर फोर्थ होगा। चलिए अब इसके बाद चलते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन पे। तो फिर से मैं कहूँगा कि ये स्पेशल हिंदी ही लग रही मुझे, कहीं से ये सिंपल हिंदी नहीं लग रही। रामधारी सिंह दिनकर की प्रसिद्ध रचना का नाम पूछा गया है, जो कि आपको पता है कि रामधारी सिंह दिनकर की प्रसिद्ध रचना का नाम क्या है? उर्वशी। चलिए अगला क्वेश्चन बहुत सिंपल आया है कि किसके कारण में रस्सी को सांप समझ बैठा? तो बहुत ही सिंपल है, भ्रम के कारण में रस्सी को सांप समझ बैठा। अगला क्वेश्चन क्वेश्चन नंबर 18, कबीर का संबंध किस काव्य धारा से है? तो सभी लोग जानते होंगे कबीर का संबंध जो है निर्गुण ज्ञान मार्गी निर्गुण भक्ति धारा से है। कबीर ज्ञान मार्गी कवि हैं, ओके, और निर्गुण भक्ति धारा के हैं। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए, कह रहा है कि अनेका अनेका अनेकार्थक शब्द में गुरु के रूप में कौन सा अनुपयुक्त है? गुरु के रूप में कौन सा अनुपयुक्त है? अनुपयुक्त को बहुत जोर से देख लीजिएगा, ओके। उपयुक्त समझेंगे तो बहुत सारे लोग शिक्षक करे आएंगे। तो गुरु के रूप में कौन सा अनुपयुक्त है? तो गुरु के रूप में अनुपयुक्त क्या होता है? शिक्षक भी होता है, एक नक्षत्र भी होता है और भारी भी हुआ करता है, ओके। तो गुरु के रूप में जो करेक्ट आंसर है इसका पचाने में कठिन। गुरु के रूप में जो अनुपयुक्त है वो कौन है? पचाने में कठिन, ठीक है। इसका आंसर थ्री हो गया, सॉरी ए ऑप्शन हो गया, पचाने में कठिन। अगला है दूर से फेंक कर चलाने वाला हथियार क्या है? जो दूर से फेंक करके चलाए जाते हैं हथियार उनको हम क्या बोलते हैं? अस्त्र बोलते हैं। जिनको पकड़ करके चलाए जाते हैं उनको हम क्या बोलते हैं? शस्त्र बोलते हैं, ठीक है ना। तो दूर से फेंक करके जो चलाए जाने वाले हथियार होते हैं उनको हम क्या बोलते हैं? अस्त्र बोलते हैं। तो इस तरीके से ये हिंदी का पेपर था जो कि मुझे आ, कहीं से लगा नहीं है कि भाई ये जो क्वेश्चन पेपर है ये थोड़ा सा, हालांकि सामान्य हिंदी कह रहे हैं मगर थोड़ी सी हिंदी इसमें डिफिकल्ट आई है। जैसे ये पहला क्वेश्चन जो है अर्थ ग्रहण, अभिधा, ये व्यंजना, शक्ति, लक्षण, ये ज़्यादातर बच्चों को और खासकर मुझे ही नहीं मालूम है तो दूसरे की बात मैं क्या कह दूँ, तो ये थोड़ा सा डिफिकल्ट क्वेश्चन आया है, ओके। अब इसके बाद एक और क्वेश्चन मुझे बहुत डिफिकल्ट लगा, ये टॉस वाला। टॉस वाले में मुझे पता नहीं लग रहा है कि उद्देश्य क्या है, बट आंसर मैंने देखा है KVS का, उन्होंने आंसर दिया युवा भारतीय टीम। चलिए तो ये हिंदी का यहाँ पर इतना ही सेगमेंट खत्म होता है। वैसे हिंदी आसान आने वाली इस बार की, ऐसा लग रहा है पुराने जो पेपर्स दिए गए हैं लोगों के उनको देख करके लग रहा है। और फिर फिर भी मुहावरे की तैयारी कर लीजिए, है ना, और शुद्ध अशुद्ध थोड़ा सा पढ़ करके चले जाइए, बाकी तो सब कुछ ठीक है। ओके, जय हिंद, जय भारत।